आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हलो गाईज तो चली देख लेते हैं हमारा अगला question क्या है we have to evaluate e की power 2x dx with respect to x from lower limit 1 to upper limit 4 यह हमें integrate करना है तो चली देख लेते हैं कैसे होगा देखें सबसे पहले let 2x be equal to u मान लेते हैं तो 2 of dx हमारा क्या हो जाएगा du हो जाएगा या फिर dx हमारा हो जाएगा du by 2 यह तो obvious है और दूसरी चीज़ देखें क्या होगी यहाँ पर हमारा जो lower limit है ना 4 4 हमारा lower limit है when x exist तो u के case में upper limit क्या हो जाएगा 2 of x यानि 8 u तो भाई 2 of x है ना तो u के case में upper limit हो जाएगी 8 similarly 1 अगर lower limit है x के case में lower limit तो u के case में हो जाएगी 2 है ना 2 से multiply करना पड़ेगा तो देखें यह question हमारा transform हो जाएगा इस form में 1 को लिख दूँगा मैं 2 4 को लिख दूँगा मैं 8 e की power 2 x को में लिख दूँगा e की power u और d की power x को में लिख दूँगा du upon 2 है ना तो चलिए अब इसको solve कर लेते हैं 1 upon 2 constant बाहर ले आई है integral of 2 से 8 of e की power u du तो यह आजाए का 1 upon 2 e की power u का integration तो e की power u ही होता है और यह आजाए का 8 से 2 तक which implies 1 upon 2 bracket में यहां लिख दीजे e की power 8 minus e की power 2 या फिर this can be written as e square upon 2 e की power 6 minus 1 so this will be our final answer to this question I hope you guys understood बहुत basic answer था यह this is how you solve this question thank you अच्छा यह यह याद रखिएगा कि limits किस तरीके से change हो रही है है ना और हमने माना इसको 2x को x क्यों माना था यह भी obvious था so thank you Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही राउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर